U P panchayat चुनाव में बी एस पी ने अच्छा प्रदर्शन किया है। कृष्ण की नगरी मथुरा जिले की बात करें तो यहां भी बी जे पी को हार का सामना करना पड़ा और मथुरा में बहुजन समाजवादी पार्टी ने बाजी मारी है। यहां पर बसपा के बारह उम्मीदवारों ने जीत का परचम फहराया है। बसपा ने यहां पर शानदार प्रदर्शन करते हुए बी जे पी और तमाम विरोधी पार्टियों को पीछे धकेल दिया है। बसपा के बाद आर एल डी ने नौ सीटों पर जीत दर्ज की है, वहीं बी जे पी को सिर्फ आठ सीटों पर सिमट जाना पड़ा। सपा को तो यहां सिर्फ एक सीट से ही काम चलाना पड़ा, जबकि निर्दलीय प्रत्याशी तीन हैं जो विजयी हुए हैं। मथुरा में कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया और खुद कांग्रेस जिला अध्यक्ष भी चुनाव हार गए। मथुरा जहां पर अयोध्या के बाद ये नारा लगाया जाता है कि काशी मथुरा बाकी है, उस मथुरा में बी एस पी ने शानदार प्रदर्शन करते हुए ये साबित कर दिया कि यहां पर बहुजन समाजवादी पार्टी और Mayawati का अच्छा असर आज भी मौजूद है। वहीं उरई में भी पंचायत चुनाव में बसपा के बेहतर प्रदर्शन ने उसकी अपने गढ़ में वापसी करा दी है। केंद्र व प्रदेश में सत्ता होने के बाद भी भाजपा को छह सीटें मिली, जबकि बसपा ने पच्चीस में से सात सीटें जीती हैं। सपा चार, कांग्रेस एक और निर्दलीय को छह सीटें मिली हैं। एक सीट जनता दल के खाते में गई। जानकार इसके पीछे कहीं न कहीं सत्ताधारी दल के प्रति ग्रामीण मतदाताओं की नाराजगी मान रहे हैं, तो वहीं साथ ही बहुजन समाज पार्टी की सोशल इंजीनियरिंग नीति को भी अनदेखा नहीं कर रहे। कारण साफ है कि बसपा ने टिकट वितरण के वक्त जातीय समीकरण पर भी ध्यान केंद्रित किया। अब पार्टी की नजर आने वाले विधानसभा चुनाव पर टिकी हुई है। बता दें कि दो हज़ार सात के विधानसभा चुनाव में शानदार प्रदर्शन करते हुए बसपा ने तीनों सीटों पर कब्जा कर उरई जनपद को अपनी पार्टी का गढ़ बना लिया था। इसके बाद दो हज़ार बारह के चुनाव से लेकर दो हज़ार उन्नीस में हुए लोकसभा चुनाव तक बसपा जीत को तरसती रही। एक लंबे अंतराल के बाद अब बसपा ने जिला पंचायत के चुनाव में धमाकेदार प्रदर्शन कर फिर से हाथी को उसके गढ़ में ला खड़ा कर दिया है। राजनीति के जानकारों का कहना है कि कहीं न कहीं केंद्र व प्रदेश की योजनाओं का ग्रामीणों को सीधा लाभ न मिलना भी भाजपा से वोटरों का मोह भंग करने का एक कारण बना है। लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि बसपा ने टिकटों के बंटवारे में जिन जातीय समीकरण को बैठाया वे इस चुनाव में एकदम फिट बैठ गए। सोशल इंजीनियरिंग की बानगी गड्डन, महेवा, अकबरपुर, मई और जगमनपुर में साफ दिखी। गड्डर सीट पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षित थी, जिसमें मूलतः पिछड़ा वर्ग से आने वाले यादव व निरंजन बहुसंख्या में हैं। भाजपा और सपा ने इन दोनों ही जातियों पर दाव लगाया था, लेकिन बसपा ने इस सीट से पिछड़ा वर्ग से आने वाली नाई जाति के प्रत्याशी को मैदान में उतारा और जीत दर्ज की। ऐसा ही कुछ महेवा सीट पर भी हुआ। यहां से अनारक्षित सीट पर बसपा ने उस क्षेत्र से आने वाले चौरासी ठाकुर बिरादरी को टिकट दिया और जीत दर्ज की, जबकि इस सीट पर भाजपा ने भी कछारी ठाकुर जाति के प्रत्याशी को टिकट दिया था और हार का सामना करना पड़ा। सबसे ज्यादा रोचक स्थिति कालपी तहसील की अकबरपुर इटोरा सीट पर देखने को मिली।
ये सीट अनारक्षित होने के बाद भी इस सीट पर बसपा ने अपने कैडर वोट कहे जाने वाले पिछड़ा वर्ग के पाल जाति के उम्मीदवार को मैदान में उतारा और जीत हासिल की, जबकि भाजपा समेत अन्य सभी दलों ने इस सीट पर सामान्य जाति के प्रत्याशियों को उतारा था। सोशल इंजीनियरिंग बसपा की जीत की एक बड़ी वजह मानी जा रही है। Bureau report, the News Beak.